जय हिंद दोस्तों। देखिए आज के इस वीडियो में दोस्तों आपको हम जिस सरकारी वैकेंसी के बारे में बताने जा रहे हैं, ये दोस्तों 10वीं लेवल का सबसे बड़ा सरकारी वैकेंसी है, जिसका दोस्तों आप अभी फॉर्म भर सकते हो। ठीक है, इसमें दोस्तों बहुत सारा अभी सरकारी वैकेंसी निकला है और निकलने वाला है, लेकिन हम आपको पर्सनली सजेस्ट करना चाहेंगे, आपको पर्सनली सलाह देना चाहेंगे कि आप इस वैकेंसी को जरूर से जरूर भरिए। हो सकता है कि भविष्य में आपको ऐसा मौका मिले या फिर ना मिले, तो आप इस वैकेंसी को जरूर भरिएगा। इस वैकेंसी का दोस्तों बहुत सारा खास बात है। सबसे बड़ा खास बात तो यह है कि ये 10th level का है, यानी इस पर सभी लोग फॉर्म भर सकते हैं। 10th, 12th, graduation, ITI, diploma, BTech, MTech, कुछ भी है, 10th पास तो सब है, इस पे सभी लोग फॉर्म भरेंगे। दूसरी बात कि सबसे ज्यादा सीट है, सबसे अधिक सीट इसी पे है, जितना भी वैकेंसी अभी निकला है। इसके बाद 2023 का सबसे बड़ा वैकेंसी है ये, दूसरा नंबर पॉइंट देखिए। तीसरा नंबर पॉइंट कि 2023 का ये अंतिम वैकेंसी है। 2023 तो अब खत्म ही हो गया ना, 25-30 दिन बचा हुआ है तो ये खत्म हो गया। तो 2023 का सबसे बड़ा अंतिम वैकेंसी है। इसके साथ ही साथ इसका सिलेक्शन का प्रोसेस जो है वो बहुत ही सिंपल है, ज़्यादा टेंशन वाला नहीं है। इसके बाद दोस्तों 7 विभाग में जाने का आपको मौका मिलेगा। एक वैकेंसी को भर के 7 विभाग में जाने का आपको मौका मिलेगा। सातों में से किसी में एक में आपका ज्वाइनिंग हो जाएगा। तो एक साथ इतना बड़ा अपॉर्चुनिटी है। इसके साथ दोस्तों सिंपल सिलेबस है, सिलेबस भी ज़्यादा तामझाम नहीं है, बहुत आसान प्रोसेस है। आप यदि मेहनत कीजिएगा तो आपका नौकरी धरा हुआ है इस पर, ठीक है। इसके बाद 2024 में आपका ज्वाइनिंग हो जाएगा, जून, जून तक, मई जून तक आपका इस पे ज्वाइनिंग हो जाएगा 2024 में, अभी यदि आप फॉर्म भरोगे तो, ठीक है। इसके बाद सैलरी दोस्तों काफी बढ़िया सैलरी है, 30,000 के लगभग सैलरी आपको इस पे मिलेगा, एचआरए वगैरह अलग से मिलेगा। तो काफी बढ़िया सरकारी वैकेंसी है, इससे बेटर कुछ भी नहीं है। तो यदि आप दोस्तों 10th पास हैं, 18 उम्र आपका हो गया है, तो आप इस वैकेंसी को आंख कान मूंद करके बढ़िया से भर दीजिए और एकदम जीतोड़ मेहनत करके सरकारी नौकरी लेने का सपना आप पूरा कीजिए, ठीक है। तो ए टू जेड हम बताएंगे इस वीडियो में, एज, क्वालिफिकेशन, सिलेक्शन प्रोसेस, इसका सिलेबस क्या है, फिजिकल टेस्ट क्या क्या है, कौन कौन सा पोस्ट है, कैसे क्या होगा नहीं होगा, कहाँ पोस्टिंग होगा, क्या नौकरी मिलेगा, कौन सा पोस्ट आप भरोगे, सारा ए टू जेड समझाएंगे। तो वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा। This video is very very important for all of you, ठीक है, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर नए आए सब्सक्राइब कीजिएगा। हर प्रकार का सरकारी नौकरी से जुड़ा हुआ छोटा बड़ा जो भी वैकेंसी आता है सबके बारे में हम वीडियो बना देते हैं, ठीक है। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को ऑल पे प्रेस करके जरूर रखिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, आप लोग तो समझ ही गए होंगे कि हम किस वैकेंसी की बात कर रहे हैं। हम लोग बात कर रहे हैं दोस्तों SSC GD constable 2023 का, जिसका 31 दिसंबर 2023 तक फॉर्म भराएगा, ठीक है।
इकतीस बारह तेईस आप ये लास्ट डेट है, इस दिन तक फॉर्म फिलअप होगा। SSC GD सिपाही 2023 का अभी इसका फॉर्म भरा रहा है, फॉर्म चालू है, 24 नवंबर से ऑनलाइन चल रहा है। लास्ट डेट है इकतीस बारह दो हज़ार तेईस, तो लास्ट डेट का इंतजार मत कीजिएगा, जल्दी ही फॉर्म को भर दीजिएगा। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करेंगे तो दोस्तों देखिए, इस पर दो तरह की चीजें आपको हम बता देते हैं। इस पर टोटल नंबर ऑफ सीट का मतलब ये हुआ कि अभी फिलहाल कितना सीट निकला है, और ये कोई बड़ी बात नहीं है कि एसएससी बार बार दोस्तों कई बार देखने को मिला है कि सीट आगे चल के बढ़ा देती है, वैकेंसी निकालती है दस हजार, पंद्रह दिन बाद देखोगे नोटिस आता है कि चार हजार सीट और बढ़ गया। तो ये कोई बड़ा बात नहीं है, ऐसा होता रहता है। तो अभी फिलहाल सीट दोस्तों आपका निकला है छब्बीस हजार एक सौ छियालीस, ठीक है, ये आगे चल के बढ़ जाएगा। सीट को मत देखिए कम है कि ज्यादा है, आगे चल के सीट बढ़ेगा। योग्यता यदि आप साधारण सा दसवीं पास हैं, सिंपल टेंथ पास हैं, तो आप भर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। आपका इसमें परसेंटेज वगैरह का भी कोई जरूरत नहीं है, साधारण टेंथ पास है ना, किसी भी बोर्ड के विद्यार्थी हो फॉर्म भर सकते हो। अब यहां पर उम्र देखिए कितना मांगा है, एक जनवरी 2024 तक आपका एज होना चाहिए। बहुत सारे विद्यार्थी पूछ रहे थे कि एज कब से गिनेगा, किस दिन तक उम्र होना चाहिए, तो देख लो एक जनवरी 2024 तक। यदि आपका उम्र खुलने में अभी 20 दिन 25 दिन बाकी है तो देख लीजिए निकाल करके कि इस दिन हो रहा है कि नहीं मेरा उम्र, ठीक है। तो कम से कम 18 साल तो आपका होना चाहिए, अधिक से अधिक 23 साल, ये हम बता रहे हैं यूआर का, यानी जनरल वाले, ठीक है। और रिलैक्सेशन भी मिलेगा, ओबीसी को 3 साल और एससी एसटी को 5 साल का उम्र में छूट, जिसको बोलते हैं रिलैक्सेशन, मिल जाएगा। अप्लाई करने में कोई बड़ा पैसा नहीं लग रहा है, सौ रुपया लगेगा जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस तीन कैटेगरी के स्टूडेंट को। बाकी जो जो अदर हैं, जैसे कि यदि आप एससी हैं, एसटी हैं, महिला हैं, तो आपका इस पे पैसे देने की जरूरत नहीं है, इनका फ्री में फॉर्म फिलअप हो रहा है, ठीक है। सिलेक्शन की प्रोसेस की बात करेंगे, चयन प्रक्रिया क्या क्या है, तो समझिए ध्यान से। चयन प्रक्रिया में सबसे पहला आपका रिटन टेस्ट होगा, आपके सीबीटी एग्जाम होगा, इसके बाद दूसरा प्रोसेस है फिजिकल टेस्ट होगा, इसके बाद तीसरा में आपका कागज पत्र चेक करके मेडिकल कर लेगा, ठीक है। इसका लास्ट में आपका ज्वाइनिंग मिल जाएगा। तो काफी बढ़िया है, एग्जाम निकालो ना, सब चीज क्लियर हो जाएगा, ठीक है। बस मेहनत करके ये वाला निकालो एग्जाम, सीबीटी एग्जाम, समझ में आ गया। और यदि आप फॉर्म भर रहे हो तो फिजिकली एलिजिबल हो तभी फॉर्म को भरो, ठीक है। अब देखिए रिटर्न का जो सिलेबस है दोस्तों उसको हम लोग बात करेंगे, लेकिन उससे पहले फिजिकल को देख लेते हैं, ठीक है। फिजिकल का क्या क्राइटेरिया है, बहुत सारे विद्यार्थी बोलते हैं कि सर हाइट कितना चाहिए।
तो देखिए दोस्तों, SSC GD की सबसे बेस्ट तैयारी के लिए आपको चक्षु पब्लिकेशन का किताब लेना है। जैसे कि आपको स्क्रीन में दिख रहा है ना, ये दोस्तों SSC GD के लिए सबसे बेस्ट गाइड आपका होगा, क्योंकि ये नए सिलेबस और नए पैटर्न पर आधारित सर्वश्रेष्ठ किताब है दोस्तों। इस किताब का खास बात यह है कि इस पर 2800 से ज़्यादा आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का कलेक्शन देखने को मिलेगा, साथ ही साथ पाँच साल का आपको सॉल्व पेपर देखने को मिल जाएगा। और सारा चीज़ का दोस्तों इस पे कंटेंट है, जैसे कि रीजनिंग, मैथ, जीके, आपका Hindi English सब चीज़ इस पे है। इसमें दोस्तों पूरे सिलेबस को कवर किया गया है। आप यहाँ पर दोस्तों इसका पीडीएफ भी देखिए, यहाँ पर देखिए कैसे विषय सूची के साथ बहुत ही अच्छे ढंग से हर चैप्टर का एकदम बढ़िया से सॉल्व करके बताया गया है। तो आप इसको लेकर के बेस्ट तैयारी कर सकते हैं। और इसके साथ दोस्तों देखिए SSC GD के लिए गाइड के साथ साथ प्रैक्टिस सेट भी आता है चक्षु पब्लिकेशन का, जैसा कि आपको स्क्रीन में दिख रहा है ये राइट साइड वाली बुक, इस पर तैंतीस सौ से ज्यादा आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा, ग्यारह साल का सॉल्व पेपर अलग से दिया गया है और दोस्तों बीस प्रैक्टिस सेट आपको इस पे देखने को मिलेगा, जिससे आपका तैयारी एकदम बेहतर तैयारी आपका हो सकता है। तो ये दोनों किताब का दोस्तों लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप इसको ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं या फिर दोस्तों नज़दीकी मार्केट में जाकर के किताब दुकान में भी आप ये दोनों किताब ले, ले सकते हैं।
चेस्ट कितना चाहिए, रनिंग कितना चाहिए, तो समझिए। हाइट देख लीजिए दोस्तों 170 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए सभी का, ठीक है। लेकिन एसटी का एक सौ बासठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर हाइट है, फिर भी आप फॉर्म को भर सकते हैं। ये हम बता रहे हैं पुरुष का। यदि आप महिला हैं तो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर आपका होना चाहिए हाइट, और जो जो एसटी कैटेगरी की महिला हैं उनका 150 सेंटीमीटर हाइट है, फिर भी फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए चेस्ट की बात करेंगे, आपका छाती कितना होना चाहिए, 80 से 85 सेंटीमीटर सभी पुरुष का, और जो जो एसटी वर्ग के पुरुष हैं 76 से 81 सेंटीमीटर आपका चेस्ट होना चाहिए, फीमेल की यहाँ पर रिक्वायरमेंट नहीं होता है, ठीक है। रनिंग देख लीजिए, 5 किलोमीटर दौड़ना पड़ेगा, टाइम मिलेगा 24 मिनट पुरुष को, और 1600 मीटर यानी 1.6 किलोमीटर दौड़ना पड़ेगा, टाइम मिलेगा महिलाओं को साढ़े आठ मिनट, ठीक है। तो ये है इसका फिजिकल एलिजिबिलिटी। तो कोई बड़ा चीज नहीं मांग रहा है, कर सकते हो आसानी से, बस मेहनत करो, डेली प्रैक्टिस करो, 8 घंटा डेली पढ़ो, 2 घंटा फील्ड में डेली दो, पक्का निकलेगा, ठीक है। सुबह 1 घंटा फील्ड में दीजिए, शाम में 1 घंटा फील्ड में दीजिए अपने आप को, और एकदम 8 घंटा स्टडी टेबल में एकदम चौकी में बैठ के पढ़ते रहो, ठीक है। तो आपका इस पे पक्का यहाँ पर नौकरी होगा। रिटर्न का सिलेबस को समझ लीजिए, सिलेबस वगैरह का सारा का पीडीएफ हम टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर देंगे। तो टेलीग्राम ग्रुप को कौन कौन ज्वाइन नहीं किए हो कमेंट में बताना, और नहीं किए हो तो कमेंट में बताने से पहले ज्वाइन कर लो, ठीक है। तब बताना कि हाँ सर हम ज्वाइन हो गए, वहाँ पीडीएफ दे देंगे। 80 क्वेश्चन पूछेगा, 160 नंबर, प्रत्येक क्वेश्चन दो दो नंबर का होगा, तो आठ दूना सोलह, एक सौ साठ मार्क्स, 60 मिनट टाइम मिलेगा, पूरा एक घंटा, और वन बाय फोर्थ का माइनस मार्किंग भी है, ध्यान से सोच समझ के। जीके करंट अफेयर्स रहेगा 20 क्वेश्चन, रीजनिंग से पूछेगा 20 क्वेश्चन, मैथमेटिक्स से पूछेगा 20 क्वेश्चन, Hindi English से रहेगा 20 क्वेश्चन, तो 20 चौका कितना हो गया 80 क्वेश्चन, 160 नंबर। ये इसका सिलेबस है, पैटर्न है, ये इसका फिजिकल है। अब इस पे कौन कौन सा सीट है, तो देखिए इस पे सीट है आपका बीएसएफ का है, सीआरपीएफ का है, सीआईएसएफ जो कि सबसे ज्यादा वैकेंसी है, इसके साथ साथ असम राइफल का है, एसएसएफ का है, आईटीबीपी का है, आईटीबीपी हो गया, इसके बाद एसएसबी का वैकेंसी है, ठीक है। इस तरह से दोस्तों टोटल 7 प्रकार का इस पे वैकेंसी है, सब मिला करके छब्बीस हजार एक सौ छियालीस टोटल सीट है। सबसे ज्यादा वैकेंसी दोस्तों सी I S F में है, ठीक है। तो आप सी I S F को भी पहला प्रेफरेंस दे सकते हो। लेकिन आप लोगों ने बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछा था कि सर पोस्ट प्रेफरेंस कैसे देंगे, नहीं देंगे, समझ में नहीं आ रहा, तो इस पर हम वीडियो भी बना दिए हैं, आप उस वीडियो को देखिए, या फिर नहीं देखे हो तो कमेंट बॉक्स में हम लिंक पिन कर देंगे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे, आप उसको देखिएगा। पोस्ट प्रेफरेंस चुनने से पहले आप उसको देखिए, हम सारा चीज़ बताएं कि बीएसएफ में क्या है, सीआरपीएफ ज्वाइन कीजिएगा तो क्या होगा, कैसे काम करना होगा, कहाँ पोस्टिंग हो सकती है, सबका जॉब प्रोफाइल सब चीज़ बता दिए हैं आपको। एक नंबर में किसको रखना है, दो नंबर में किसको रखना है, सब चीज़ उस वीडियो में डिटेल से हम बताए हैं। तो उस वीडियो को आप लोग जा करके देखिए और समझिए, तब फॉर्म को भरिएगा, ठीक है। तो SSC GD अभी तक का सबसे बढ़िया वैकेंसी है आपका। दिसंबर 2023 में यदि आप फॉर्म भरना चाहते हैं सरकारी नौकरी के लिए तो आप इसको जरूर भरिएगा। सभी विद्यार्थी, महिलाएं और पुरुष सभी इस पे फॉर्म भरेंगे, ठीक है। 2024 में आगे कितना आएगा वैकेंसी, नहीं आएगा वो मत सोचिए, लेकिन अभी जो आपके पास मौका है ना, 2023 का अंतिम वैकेंसी है, 24 में यदि ज्वाइनिंग लेना है, बहुत सारे विद्यार्थी क्या करते हैं कि 24 में फॉर्म भरने का सोच रहे हैं, लेकिन आप अभी से फॉर्म भर के तैयारी कीजिए और 24 में सोचिए कि हम ज्वाइन करेंगे, ठीक है, आपका ज्वाइनिंग पक्का होगा, ठीक है दोस्तों। और किसी भी प्रकार की दिक्कत हो तो कमेंट में बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, हर प्रकार का अपडेट आपको हम यहाँ पर देते रहेंगे। तो उम्मीद करेंगे सारा चीज़ हम आप लोगों को बढ़िया ढंग से समझा दिए हैं। चलिए मिलेंगे अगली वीडियो में। जय हिंद।